और भाई दोनों का जो मेजर सबसे बड़ा फ़र्क है वो है देखिए सामने से। भाई ये गाड़ी सामने से देखने में बिल्कुल टोयोटा कैमरी लग रही है। पूरी लुक इसकी कैमरी पे ही बनाई है। और नीचे देखिए यार, ये देखिए कार्बन फाइबर फिनिश में इसका जो ये दिया है ना, काफ़ी स्पोर्टी लगता है इस कार पे। और ये आपको बलेनो में नहीं मिलता। भाई बेसिक चाबी है, यही चाबी आपको भाई मिलती है मेरे ख्याल में आ, सारी मारुति और नेक्सा मतलब सुजुकी की कारों के साथ। नेक्सा हो मारुति हो सेम ही बात है। सो, वही चाबी टोयोटा ने भी दी है। सो, यार ये चीज़ मेरे को बड़ी अजीब लगी। एटलीस्ट टोयोटा को इसके अंदर की तो अपनी देनी चाहिए थी जैसे वो फॉर्चुनर वगैरह में इटियोस वगैरह में सब में देते हैं। Hello guys welcome back to my channel Shavi Maan vlogs. So कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल बढ़िया होंगे हेल्दी होंगे एंड हैप्पी होंगे। सो, आज मैं फिर से आ गया हूँ आपके लिए एक नई कार का रिव्यू लेकर और नई मतलब बिल्कुल नई अभी शोरूम से ही गाड़ी आ रही है और सीधा अपने पास रिव्यू के लिए आ गई है। सो, मेरे सामने जो गाड़ी है ये है टोयोटा से आने वाली GLANZA GLANZA एस बेस से एक मॉडल ऊपर है। सेम लुक में आपको बलेनो भी मिलती है नेक्सा पे लेकिन दोनों गाड़ियों में क्या फ़र्क है मैं आपको ये ज़रूर बताऊंगा। भाई दोनों का जो मेजर सबसे बड़ा फ़र्क है वो है देखिए सामने से। भाई ये गाड़ी सामने से देखने में बिल्कुल टोयोटा कैमरी लग रही है। पूरी लुक इसकी कैमरी पे ही बनाई है। और नीचे देखिए यार, ये देखिए कार्बन फाइबर फिनिश में इसका जो ये दिया है ना, ये काफ़ी स्पोर्टी लगता है इस कार पे। और ये आपको बलेनो में नहीं मिलता। जो भी क्रोम वगैरह है आगे भाई बिल्कुल स्टॉक कार है, अभी शोरूम से ही आ रही है। एक रुपए की चीज़ इसके अंदर नहीं लगवाई है बाहर से। और एक बारी भाई गाड़ी का वॉक अराउंड करिए। ये मॉडल है बेस से एक ऊपर, तो इसमें भी आपको मिल जाते हैं प्रॉपर प्रोजेक्टर सेटअप मिल जाता है आपको। ये नॉर्मल इसकी लाइट है, मतलब ऑलमोस्ट आपको येलो येलो आगे से लगती है। सो जो टॉप एंड में आते हैं वो नहीं है, लेकिन प्रोजेक्टर आपको ज़रूर मिल जाते हैं। और इधर आपको इसके मतलब इंडिकेटर्स वगैरह भी सारी चीज़ मिल जाती हैं। दूर से देखने में भाई ब्लैक लगते हैं और ये भी बहुत अच्छी लुक देते हैं। बाकी इनके अंदर भाई आपकी डे रनिंग लाइट्स नहीं आती हैं। और लेकिन मेरे को भाई मतलब ये वैल्यू फॉर मनी पैकेज है आपके लिए, वैल्यू फॉर मनी कार है। मेरे को तो लगता है कि भाई यही वाला मॉडल लेना चाहिए। इससे ऊपर यार नौ दस लाख रुपए जाकर कोई फ़ायदा नहीं है, और वो भी एक GLANZA या बलेनो में बिल्कुल भी नहीं भाई। सो बेस्ट मॉडल है, आगे से बहुत ही बढ़िया लुक दे रहा है। लाइटें ब्लैक में फिनिश हैं, जैसे क्रोमिंग दे रखी है टोयोटा की, जिस तरह से नीचे कार्बन फाइबर फिनिश दे रखा है और ये जो क्रोम दे रखा है, ये भाई आगे से देखने में पूरी पूरी टोयोटा कैमरी लुक दे रही है और मज़ा आ गया भाई। बाकी अब चलते हैं इसके साइड में, साइड में आ जाते हैं तो इस मॉडल में आपको अलॉयज़ नहीं मिलते हैं, व्हील कैप्स मिलती हैं और टायर सेक्शन आपको इसके अंदर मिल जाता है। 185 65 आर 15 15 इंच का इसके अंदर आपका रिम लगा हुआ है। और बाकी भाई बहुत अच्छी हाइट है कार की, आप दूर से देखिए काफ़ी अच्छी हाइट है कार की और साइड से भी बहुत ही मतलब आ, ऐसा नहीं लग रहा है कि आ, कोई छोटी हैचबैक है, प्रॉपर एक प्रीमियम हैचबैक लग रही है। लेकिन बाकी जो इसकी जो साइड लुक है, आगे पीछे के बम्पर्स हैं वो चेंज किए हैं। बाकी इसके अंदर कहीं ना कहीं आपको पुरानी बलेनो और पुरानी Glanza का डीएनए दिखता ही दिखता है। और अब आ जाते हैं भाई गाड़ी के पीछे। सो पीछे आप देख सकते हैं इसके अंदर भी आपको एलईडी ही बैकलाइट्स मिल जाती हैं, ये शायद से हर मॉडल में मिल रही हैं और पहले से काफ़ी स्लीक और लंबी कर दी है। सो भाई बेस्ट लग रही है। पीछे आपको दिख ही रहा होगा टोयोटा की बैजिंग, Glanza एस मॉडल है, एस मॉडल की बैजिंग है ये। और अभी टेम्परेरी नंबर ये भाई गाड़ी अभी शोरूम से आई है, सो नंबर इसका आ जाएगा दो तीन दिन में। और बाकी भाई हाइट देखिए यार, गाड़ी की हाइट बहुत अच्छी है। अच्छा एक चीज़ इसमें आप और नोटिस करेंगे, पहले से ये गाड़ी ज़्यादा आपको विड्थ में ज़्यादा लग रही है, मतलब पीछे से ज़्यादा हैवी कार लग रही है। अच्छा एक चीज़ इसमें आप और नोटिस करेंगे, पहले से ये ज़्यादा आपको हैवी लग रही है पीछे से और पहले से ज़्यादा विड्थ में भी ज़्यादा लग रही है। सो मतलब पहले से ज़्यादा बेटर इसको लुक को बनाया गया है और लग भी रहा है भाई, अग्रेसिव लुक लग रही है, पूरी स्पोर्टीनेस दे रही है गाड़ी, मतलब एक नंबर भाई। तो अब चलते हैं भाई इस कार का अंदर से भी देख लें, इसका इंटीरियर, इसका ड्राइविंग, क्योंकि भाई Glanza तो मैंने कभी ज़िंदगी में चलाई नहीं है, ना पहले वाली ना नए वाली, तो चला के भी देखा जाए भाई। ये देखिए भाई ऐसा कुछ है, बेस से एक मॉडल ऊपर Glanza एस का आपका इंटीरियर। बाकी इसके अंदर बैठ के आपको अच्छे से एक्सप्लोर कराते हैं। तो भाई मैं आ गया हूँ 2022 Glanza S के अंदर। ऐसा है कुछ इसका इंटीरियर और ऐसी भाई बेसिक चाबी है, यही चाबी आपको भाई मिलती है मेरे ख्याल में आ, सारी मारुति और नेक्सा, मतलब सुजुकी की कारों के साथ, नेक्सा हो मारुति हो सेम ही बात है। सो, वही चाबी टोयोटा ने भी दी है। सो, यार ये चीज़ मेरे को बड़ी अजीब लगी, एटलीस्ट टोयोटा को इसके अंदर की तो अपनी देनी चाहिए थी, जैसे वो फॉर्चूनर वगैरह में, इटियोस वगैरह में सब में देते हैं। लेकिन भाई इन्होंने यहाँ पर प्रॉपर जिस तरह से आती है सिर्फ अपना बैच चेंज किया है और यू के यू इन्होंने मारुति वाली की दे दी है। सो इस मॉडल में आपको स्टार्ट स्टॉप बटन नहीं आता, आपको गाड़ी स्टार्ट करनी पड़ेगी। और एक बार स्टार्ट कर लेते हैं। भाई गाड़ी स्टार्ट हो गई, मेरे को पता भी नहीं लगा, इतनी शांत गाड़ी है कि भाई एसी थोड़ा कम कर देते हैं ताकि आपको अच्छे से साउंड आए। सो भाई ऐसा है इसका इंटीरियर। सो थोड़ा सा अगर मैं आपके इसके फीचर्स की बात कर लूँ तो इसमें आपको बता दिया जाए, यहाँ पर आपको मिल जाता है भाई ये प्लास्टिक है, हार्ड प्लास्टिक है और इतनी कुछ खास क्वालिटी नहीं है इसकी। बाकी इधर भी आप ये देख ही सकते हैं।
तो ठीक है, इस सेगमेंट के हिसाब से ये बेस्ट देने की कोशिश कर रहे हैं। और इधर आपको मिल जाता है भाई नॉर्मल जो फैब्रिक है वो उसका कवर है, आप इसको चेंज करा सकते हैं, आप इसको लेदर में भी करा सकते हैं। चारों पावर विंडोज आपको मिल जाती हैं इसमें, लॉक अनलॉक का सिस्टम मिल जाता है, O R V Ms automatic fold and unfold का भी फंक्शन मिल जाता है। और इधर आपको मिल जाता है भाई कुछ ऐसा थ्री स्पॉक स्टेयरिंग व्हील, और इसमें आपको लेफ्ट साइड में ही मिलते हैं वॉल्यूम के और ट्रैक्स वगैरह चेंज करने के फंक्शन। बाकी राइट में ये बिल्कुल खाली है। इधर आपको यहाँ पर कुछ फ़ोन वगैरह पिक करने के फंक्शंस मिल जाते हैं। ऐसा है कुछ इसका भाई इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। और राइट में आपको इसका मिल जाता है स्पीडोमीटर, लेफ्ट में आपको आरपीएम मीटर, बीच में इसकी एक एमआईडी है। काफ़ी अच्छी आ, मतलब आ, इस मॉडल के हिसाब से काफ़ी अच्छा साइज दे रखा है उसका। और इधर आपको मिल जाता है भाई इसका कुछ जैसा सेम बलेनो में सिस्टम आता है, ये भी सेम बलेनो वाला ही सिस्टम है। टच है, सो इसमें आप सारी चीज़ें टच से यूज़ कर सकते हैं। सो इस मॉडल में भी ये सब देने लग गए हैं भाई, ये काफ़ी मतलब अच्छी चीज़ है। और नीचे आपको इसका मिल जाता है भाई totally fully automatic climate control AC. So आप देख रहे हैं यहाँ पर भाई, इसका तो मैं दीवाना ही हो गया हूँ, इतना अच्छा दिया भाई इसमें ये। और ये देखिए, इससे आपकी स्पीड ऊपर नीचे होती है, इससे आपका टेम्परेचर ऊपर नीचे हो जाता है, एसी ऑन ऑफ, मतलब यार जो चीज़ ये टॉप एंड मॉडल में देते थे वो आपको अब इन मॉडल्स में मिलने लग गई है। बीच में आपको यहाँ पर एसी वेंट्स के नीचे देखिए एक प्यारा सा एक पियानो फिनिश में ब्लैक पैनल दिखेगा, जो इन दोनों कलर्स को काफ़ी अच्छे से सेपरेट करता है और बीच में एक काफ़ी अच्छा हाईलाइट लाता है। सो, मुझे भाई देखिए बेसिकली मैंने ना पहली चलाई ना ये चलाई, सो आज पहली बार बैठा हूँ। मेरे को भाई इस प्राइस में ये I think eight seventy eight eighty का पड़ता है। सो इस प्राइस में भाई मेरे को मतलब बेस्ट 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 ये गाड़ी लगी। दूसरा आपका सबसे बड़ा फ़ायदा इधर देखिए भाई, इधर आपका सुजुकी नहीं, इधर आपका टोयोटा का बैज है और इसका मतलब इसकी सर्विस वगैरह सब कुछ टोयोटा में होगी। और टोयोटा तो यार आप जानते ही हो, वो अपनी सर्विसिंग और अपनी रिलायबिलिटी के लिए कितना फेमस है। तो सबसे बड़ी कहानी इस कार के साथ यही है और यही इसका एडवांटेज है कि ये कार टोयोटा बैजिंग वाली है, तो ये टोयोटा में ही जाएगी। सो बेस्ट चीज़ है। बाकी भाई बात कर लेते हैं, इधर आप ये देखिए इसका ये बीच का जो कंसोल है ये पहले बिल्कुल नीचे होता था, अब देखिए कितना ऊपर आ गया है और मतलब यार काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। ये देखिए इधर भी आपको पियानो ब्लैक की फिनिशिंग दी गई है पैनल्स में, आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है इसके अंदर, मैनुअल हैंड ब्रेक मिल जाता है और इसमें आपको यहाँ पर कोई भी हैंड रेस्ट नहीं मिलता है। सो इस मॉडल में नहीं मिलता है, इससे ऊपर से स्टार्ट हो जाता है। सो आपको इस मॉडल में बाहर से भाई मिल जाता है, चार पाँच हज़ार का ओरिजिनल मिल जाता है, जो बलेनो में लगता है वही इसमें लगता है। और बाकी इसमें भाई अभी नॉर्मल ही सीट कवर्स हैं जो स्टॉक आते हैं, इसमें आपको लेदर नहीं मिलते। सो ये भी अभी भाई लाए हैं तो अपग्रेड करा लेंगे। सो जैसे देखिए इधर भी इन्होंने ये फैब्रिक ही है, इधर भी फैब्रिक है। सो फिनिश काफ़ी अच्छी देने की कोशिश करी है और भाई अच्छा भी लग रहा है। बाकी ऐसा है कुछ इसका ग्लो बॉक्स, ये देखिए आपकी मतलब ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, ज़्यादा छोटा भी नहीं है, आपका काम निकल जाएगा। और पीछे का स्पेस भी भाई काफ़ी बढ़िया है। सो मेरी हाइट के हिसाब से तो आगे बैठ लो, पीछे बैठ लो, मुझे कभी किसी कार में दिक्कत ही नहीं आती, मेरी कोई टेंशन नहीं है। अब भाई असली टेस्ट करते हैं इसका ड्राइविंग टेस्ट। सो इस कार को चला के देखा जाए भाई, इसमें आता है 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन फोर इनलाइन, जो कि प्रोड्यूस करता है 88 bhp and around 113 Nm of torque. So जिस तरह का इस गाड़ी का वेट है, इसका वेट है 930 केजी। सो यस भाई, पहले वाली शायद से थोड़ी सी भारी थी, इस वाली को और हल्का कर दिया गया है। ये चीज़ मेरे को बड़ी गलत लगती है भाई, मतलब आ, कभी भी आपको गाड़ी की क्वालिटी में सेक्रीफाइस नहीं करना चाहिए। लेकिन भाई अब इसको चला कर देखते हैं भाई कैसा इसका रिस्पॉन्स है, कैसी ये गाड़ी चलती है। सो, भाई सीट बेल्ट मैंने लगा ली है, इसका फर्स्ट गियर लगाया जाए। और यार एक चीज़ है यार, मेरे को बीच में इस एमआईडी में है ना कुछ और इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही है। देखिए मैंने ऊपर से भी चेंज करके देखा, लेकिन कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही। एमआईडी बड़ी है, लेकिन मुझे नहीं पता ये बीच में क्यों नहीं आ रही है। कोई बात नहीं भाई, इसको चला कर ही देखते हैं पहले। सो, एक तो यार मतलब इतनी शांत कार है ना, मेरे को पता ही नहीं लगता। अब मैं चलाता हूँ डीजल कार विद एग्जॉस्ट लगे हुए क्वाड, तो इतना साउंड है ना, तो मुझे जब तक आवाज़ नहीं आती ना, मुझे लगता ही नहीं कि कार ऑन है या ऑफ है। तो नाइस भाई, मतलब बहुत ही स्मूथली गियर शिफ्टिंग है कार की, और बहुत ही स्मूथ चल रही है भाई अभी तक तो। नाइस। सो मतलब भाई जिस हिसाब से गाड़ी अभी रिएक्ट कर रही है ना, उस हिसाब से तो मतलब जो इसका पैसा लिया गया है वो बिल्कुल वसूल है। क्योंकि आपको आ, मेरे ख्याल में भाई इतनी स्मूथ कार इस प्राइस में मुश्किल ही मिलेगी। भाई बहुत रिफाइंड कार है, बहुत ज़्यादा रिफाइंड है। ये देखिए आपको इसमें बैक कैमरा मिलता नहीं है, ये कंपनी से ही उन्होंने एसेसरीज में भाई ने लगवाया है, जबकि इसकी क्वालिटी भाई ठीक ठीक है, क्योंकि इसकी जो गाइडलाइंस हैं वो शो तो कुछ कर ही नहीं रही हैं, वो बिल्कुल सीधा रहती हैं। सो क्लियर पता लग रहा है कि ये कंपनी वालों ने भी आफ्टर मार्केट ही रखे हुए हैं। भाई मतलब मैं क्लच का दीवाना हो गया हूँ, इतना हल्का क्लच यार, इतना स्मूथ और प्यारा क्लच। सो, भाई जो गाड़ी की जो पावर है ना वो एकदम मतलब इसके हिसाब से करेक्ट दी गई है। इंजन पहले से ज़्यादा रिफाइन हो गए हैं और गाड़ी की ड्राइविंग भी पहले से ज़्यादा रिफाइंड है। और भाई इसमें एक चीज़ हो रहा है जो मैं आपको बताना भूल गया, ये देखिए आप आप जैसे ट्रैफिक में जब रुकते हैं और आप जब गाड़ी न्यूट्रल डालते हैं तो ये गाड़ी खुद को ऑफ कर लेती है, जैसे कि मेरी कार में भी है, बाकी आ, सारी कारों में भी होते हैं ये चीज़ें, लेकिन टॉप एंड मॉडल्स में। लेकिन भाई आप ये देख रहे हैं, आपको ये बेस से एक ऊपर मॉडल में भी मिलने लग गए हैं। तो भाई फीचर्स का तो देखो मैं दीवाना हो गया हूँ, क्योंकि जिस हिसाब का ये मॉडल है भाई, मतलब आज से भाई दो साल पहले तीन साल पहले ये फीचर्स आपको इन मॉडलों में बिल्कुल नहीं मिलते थे।
बाकी भाई सस्पेंशन बहुत सॉफ्ट है, आपको बिल्कुल भी ऐसा हार्श नहीं है, इतना ज़्यादा हार्ड नहीं है कि आपको एकदम से गाड़ी के अंदर पता लगे। सो, बिल्कुल भी भाई मतलब सो बहुत सॉफ्ट सस्पेंशन है भाई मतलब एकदम मज़ा आ गया। गाड़ी का प्रीमियमनेस को उसका सस्पेंशन ही जस्टिस कर पाता है, क्योंकि जब वो गड्ढों में जाती है तभी कार का पता लगता है। कार 930 केजी की है, लेकिन भाई उसके बाद भी चलाते हुए आपको लगता है कि हाँ भाई आप कोई हैवी और बड़ी गाड़ी चला रहे हैं, क्योंकि सस्पेंशन आपका इस तरह से रिएक्ट कर रहा है, गड्ढों को ऐसे खा रहा है भाई जैसे पता ही नहीं क्या क्या कर रहे हैं। बाकी भाई स्टेयरिंग अगर आप बात करें तो ये ज़्यादा आपका हल्का भी नहीं है और ज़्यादा आपका हार्ड भी नहीं है। ये हल्के की तरफ ज़्यादा ले लो, मतलब जैसे आ, अगर हम टेन में से अगर हल्के को वो दें सो ये टेन में से सेवन है, ठीक है। तो इतना ही अच्छा लगता है भाई, क्योंकि यार मैं आप आपको पता ही है भाई हाइपर ड्राइव या फिर हम जब तेज़ गाड़ी चलाते हैं तब हमें ऐसे ही स्टीयरिंग की ज़रूरत पड़ती है। ये देखिए गाड़ी बंद हो गई थी भाई, अब चलिए देखिए। सो भाई आपको ऐसे ही स्टीयरिंग की ज़रूरत पड़ती है। वेरी नाइस भाई। और जो मेरे भाई पूछ रहे थे भाई ये मेरे हाथ में क्या लगा हुआ है, सो भाई ये लगा हुआ है कैनुला। मेरे को भाई टाइफाइड हो रखा है, सो टाइफाइड की वजह से भाई इसके अंदर डेली मेरे भाई दो इंजेक्शन मेरे अंदर इंजेक्ट किए जाते हैं। सो जब तक मेरा वो कोर्स पूरा नहीं होता ये मेरे हाथ में लगा ही रहेगा। सो कोई टेंशन की बात नहीं है भाइयों, मैं ठीक हो गया हूँ, लेकिन कोर्स करना, कोर्स पूरा करना बहुत ज़रूरी है। तो भाई नाइस यार, नाइस। बाकी भाई देखो नई कार है, मैं भाई की कार को बिल्कुल भी अभी पुश नहीं करना चाहता, और ऐसा करते हैं कि भाई पुश नहीं करूंगा क्योंकि हज़ार किलोमीटर एक बार इसकी सर्विस हो जाए पहली, उसके बाद आपको इसका पुश भी दिखा देंगे भाई। लेकिन आपको ज़्यादातर भाइयों को पता ही है यार कि बलेनो और इसका सारा सेम ही है, कैसा पुश है कैसा नहीं है। बाकी भाई ये उन भाई की गाड़ी है, मैंने आपको बता ही दिया है, मेरे फ्रेंड है, बचपन का चड्डी बड्डी है मेरा। सो इस कार को भाई अभी दो तीन महीने बाद ज़रूर ट्यून कराने वाले हैं, और आपको ये भी दिखाया जाएगा कि नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन में क्या ऐसा किया जाता है कि उसको ट्यून किया जाए और मतलब उसकी पावर बढ़वाई जाए। क्योंकि काफ़ी लोगों का ये कहना है कि भाई नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन बहुत कम ट्यून होते हैं, ट्यून होते हैं भाई उनका गेन कम होता है, पावर कम गेन करती है, लेकिन भाई ट्यून वो भी होते हैं। और जिस हिसाब से इस गाड़ी का वेट है ना भाई, इसमें अगर 10 से 15 बीएचपी भी गेन कर गई ना ये कार, तो बड़ी बड़ी कारों की लगा देगी भाई, बड़ी बड़ी कारों की। बाकी भाई नाइस, ये देखिए अगेन एक मैंने कोई स्पीड कम नहीं करी भाई, मतलब ऐसे निकल रही है ब्रेकरों पे से, मैं दीवाना हो गया उस कार का। बाकी मैंने भाई बलेनो चलाई नहीं, सो आप मेरे कमेंट्स में बताना कि भाई क्या ये जो फंक्शंस हैं बलेनो के भी बेस से एक ऊपर वाले मॉडल में मिलते हैं या नहीं मिलते हैं।
तो मेरे को भी थोड़ी सी नॉलेज इस चीज़ की हो जाएगी। क्योंकि भाई आपको पता ही है, मैं ज़्यादातर ट्यून्ड कारों का ही 99 परसेंट मैं ट्यून्ड कारों का ही रिव्यू करता हूँ। लेकिन अगर इस कार का मैं रिव्यू कर रहा हूँ, भाई अपने भाई की कार है। अभी डेढ़ दो घंटे पहले ये देखिए, अभी ही माता जी की चुन्नी बंधी है, आगे माला रखी है। सो अभी जस्ट शोरूम से गाड़ी निकल कर आ रही है और सीधा आपके भाई के पास ड्राइविंग एक्सपीरियंस के लिए आ गई है। तो भाई मेरा जो इस कार के साथ जो ड्राइविंग एक्सपीरियंस है वो बहुत ही बढ़िया रहा, नेक्स्ट लेवल रहा। कार से मेरे को प्यार हो गया भाई, रियल में प्यार हो गया है। एक ऐसी कार भी भाई आपके पास मतलब दिल्ली में चलने के लिए होनी चाहिए और ज़रूर होनी चाहिए। तो भाई जो भी इस कार का जो पुश है, जो ज़ीरो टू हंड्रेड है, मैं भाई इसलिए नहीं कर रहा कि यार आज ही कार आई है। सो वही मैंने आपको बता भी चुका हूँ यार, थाउजेंड किलोमीटर्स के बाद आपको बढ़िया से इसका खर्चा मार के दिखाएंगे, इस कार को ट्यून होते हुए दिखाएंगे। इसके अंदर जो जो हमें चेंज कराने हैं, जैसे कि इसमें अलॉयज लगेंगे, इसके अंदर हम टॉप मॉडल की आगे लाइट लगाएंगे। सो मतलब ये कार भी हमें कहना प्रोजेक्ट कार की तरह ही रखेंगे। बाकी भाई बॉडी के अंदर कोई चेंज नहीं कराया जाएगा, जो परफॉर्मेंस पे चीज़ें ज़रूरत होती हैं वही हम ज़्यादातर इसके अंदर चेंज करेंगे। गाड़ी बहुत बढ़िया है भाई। और अगर आपका बजट है भाई आ, मतलब आठ से नौ लाख रुपए का, तो भाई ये मॉडल आपके लिए बना है, जो आपको आज के टाइम पर सारी चीज़ें चाहिए होती हैं। इसके अंदर आपका Android Play, Apple Play, automatic AC और मतलब इधर एमआईडी वगैरह, आपका ऑटोमेटिक स्टार्ट स्टॉप जो ट्रैफिक में होता है। सो मतलब ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। आपको स्टेयरिंग पे भी कंट्रोल्स मिल जाते हैं जो मेनली आपके बेसिक यूज़ करने के होते हैं। सो यार मेरे को तो कहीं पर कोई कमी नहीं दिखी। और मेरे को तो पहले लगा था कि पता नहीं भाई बेस से ऊपर वाला मॉडल दुनिया लेती क्यों है, लेकिन भाई मुझे अब लग रहा है कि ये बहुत वर्थ और वैल्यू फॉर मनी कार है और वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है ये। तो भाई बहुत बढ़िया यार, मतलब एक गाड़ी को टेस्ट करने के लिए जैसा रोड चाहिए ना हमारे पास वैसा ही है। देखिए इधर थोड़ा सा ईंटों वाला, हाँ टाइल्स लगी हुई हैं, अब थोड़ा ठीक सीधा रोड आ जाएगा। आगे हम काफ़ी जगह पर टूटे हुए रोडों पर भी गए हैं, तो भाई कहीं पर भी इस गाड़ी ने ना इसका सस्पेंशन ने ना इस कार ने कहीं पर भी साउंड नहीं किया। बाकी भाई अब देखा ये जाएगा क्योंकि ये कार आई अपने पास ही है, सो कितने टाइम में ये साउंड निकालती है या नहीं निकालेगी, क्वालिटी का आपको इसके कम से कम पाँच छः हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद ही पता लगेगा। तो भाई वो भी ज़रूर डालेंगे। बाकी भाई कोई भी आपका क्वेश्चन है, बलेनो लेनी चाहिए, GLANZA लेनी चाहिए, क्या वैल्यू फॉर मनी है, कौन से फंक्शंस आपको किस वेरिएंट में मिलते हैं, तो भाई वो सारी चीज़ें आपने कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। आपको उसी टाइम उनका आंसर करने की कोशिश करूंगा। और बाकी भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। कल फिर मिलते हैं एक नई हाइपर ड्राइव के साथ, एक नई डेली ब्लॉग के साथ और एक नई कार के रिव्यू के साथ। तब तक के लिए tata bye bye, love you guys.